नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं दानिश रज़ा खान और आप देख रहे हैं BNC News. दोस्तों, BNC News के इस खास कार्यक्रम सीधी बात में आपका स्वागत। और आज हमारे साथ में बुरहानपुर शहर के युवा कॉइन कलेक्टर आकाश माहेश्वरी, जिनसे आज हम कॉइन के बारे में कैसे उनकी ये आ, जो जर्नरी है, जो जर्नी है, उनकी शुरुआत हुई, आज इनसे हम जानेंगे। तो बने रहे वीडियो के साथ में, बात करते हैं कॉइन कलेक्टर आकाश माहेश्वरी से। आकाश जी, ये बताएँ कि आपकी जो कॉइन कलेक्टर की शुरुआत थी, कॉइन कलेक्टर की कहाँ से शुरुआत हुई, कैसे हुई शुरुआत?
नमस्ते, सबसे पहले तो आप सभी को। मेरा नाम आकाश माहेश्वरी है, मैं कसेरा बाज़ार से हूँ, बुरहानपुर। पहली बात तो ये है कि कॉइन्स कलेक्शन बचपन में ना छोटे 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 जैसे दो पैसे पाँच पैसे ये एक रख लेता था, कर लेता था। मेरे दादाजी देते थे कि बेटा ये संभाल के रखना, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे जैसे ही कुछ हॉबीज़ बढ़ती गई तो पढ़ाई वगैरह उसमें ध्यान हो गया। फिर धीरे धीरे अभी मैं जैसे कुछ दुकान पे बैठने लगा तो कुछ कॉइन्स मेरे ऐसे सामने आए जो एकदम अलग थे, हटके थे, जिससे मेरा कोई नॉलेज नहीं था। तो वो कॉइन जब मैंने देखे तो मैंने बोला इसका नॉलेज ज़रूरी है, क्या है क्या नहीं, ये अपने मेरे दादाजी ने मुझे देखे क्या करना है। तो फिर मैंने ना इसे नेट पे सर्च किया, क्या चीज़ है, कैसा है, क्यों है, कौन सा मैं मतलब मैंने मेटल है, क्या बोलते हैं इसको, ये सब समझा मैंने धीरे धीरे करके। तीन चार साल में मैंने पूरा सब कुछ समझा कि कौन सा टकसाल है, कहाँ है, कौन सा मिंट है, किधर से निकला है, मतलब ये कितना रेयर जाता है या फिर कॉमन है, ये सब मैंने पूरा स्टडी की। जब जाके आज मैंने ये पूरा धीरे धीरे करके पूरा सेटअप कलेक्शन पूरा इकट्ठा किया है मैंने ये सब आज।
आकाश जी, ये बताएँ अब तक आपने कौन कौन से कॉइन कलेक्ट किए, कौन कौन सी करेंसी जो आपने अपने अब तक के कलेक्ट की है?
देखिए, मैंने सबसे ज़्यादा मुझे इंटरेस्टेड है जैसे रिपब्लिक कॉइन्स में बोलो, जो अपने इंडियन में, ना कि बाहर के, अपने इंडियन में हर एक चीज़ रिपब्लिक जो रहता है, कॉमरेटिव कॉइन्स एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, उसमें होता है मिसप्रिंट, कुछ एरर, कुछ डाई एरर रहता है, कुछ या अपने ओ एम एस रहता है, ये सब मुझे बहुत अच्छा लगता है कलेक्शन करना। मैं जैसे आपको बताता हूँ, ये एक दस रुपये का कॉइन है जो O M S plus misprint है। ये ऐसे कॉइन मुझे इकट्ठा करना बहुत अच्छा लगता है। और कुछ आ, आ, मतलब मैंने जो ऐसा बोलो कि नोट में भी मुझे कुछ ऐसे ही इकट्ठा करना बहुत अच्छा लगता है, जैसे सेम जोड़ी नंबर हो गया, सेम नोट नंबर हो गया, तो ये सब एक कलेक्शन को एक बहुत इंटरेस्टिंग रहता है उसका।
आकाश जी, ये बताएँ जो आपने कॉइन कलेक्ट किए है, इनकी विशेषताएं अब तक के क्या है?
विशेषता ये है कि देखिए जो है ना, अधिकतर लोगों को ना पता ही नहीं रहता कि क्या चीज़ है। मतलब लोगों को ये लगता है कि कॉमन है, इसे क्या है, ये सब फालतू टाइम वेस्ट है, जबकि ये बहुत इंटरेस्टिंग है। मतलब आप इसमें अगर देखो, जाके देखो तो आपको कुछ लगेगा कि चीज़ है, ऐसा नहीं लगेगा कि आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। मैं तो बिल्कुल है ना चौबीस घंटे मुझे ऐसा लगता है कि मैं बस यही काम करूँ, यही काम करूँ और कुछ काम नहीं करूँ। मुझे ये सब कलेक्शन करना बहुत अच्छा लगता है। मैं हर स्टेट में हर एग्जीबिशन अटेंड करता हूँ, वहाँ मेरा स्टॉल रहता है और मैं मतलब जो मेरे में मिस रहता है मेरे कलेक्शन में वो मैं कलेक्ट करता हूँ। और जैसे आप जो कॉमन जो कलेक्टर्स लोग रहते हैं जो ये, ये भी कलेक्शन करते हैं, अब उनके पास कोई चीज़ मिस रहती है तो वो हमें बोलते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट रहती है, हम उन्हें पूरा करके देते हैं कि ये चीज़ है हमारे पास अवेलेबल, आप लीजिए। तो एक एग्जीबिशन में ये भी एक बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है मुझे, तो ये विशेषता रहती है।
आकाश जी ये बताएँ कि अपना अब तक अपने कलेक्शन को कहाँ कहाँ प्रदर्शित किया है?
देखिए, मैंने अभी तक जो मेरा एग्जीबिशन लगा है वो मुंबई, कलकत्ता, बेंगलोर, नागपुर, अहमदाबाद, अब वापस से अभी हम जा रहे हैं दिल्ली। दिल्ली अभी एग्जीबिशन हुआ बट नेक्स्ट मंथ फिर से दिल्ली है, उसके बाद फिर बेंगलोर, फिर कलकत्ता। मतलब इन्हें हर स्टेट में हर मंथ हमारा एग्जीबिशन रहता ही है ऑलमोस्ट फिक्स। तो अब हर महीने भी अब बाहर ही रहना पड़ता है एग्जीबिशन के लिए।
जी ये बताएँ हाल ही में आप कहाँ पर प्रदर्शनी में गए थे और क्या वहाँ से कलेक्ट किया है?
देखिए, मैं अभी दिल्ली एग्जीबिशन से रिसेंटली आया हूँ और मैंने जो मेरे कलेक्शन में नहीं था वो मुझे फाइनली अभी वहाँ मिला। जैसे मैं बताता हूँ, ये दो रुपये का नोट है, कॉमन नोट है, बट इसके पीछे ये ब्लैंक है, जैसे यूनिफेस नोट बोलते हैं। ऐसे कई सारे कुछ नोट्स ऐसे मिसिंग थे मेरे कलेक्शन में जो जाके अब दिल्ली एग्जीबिशन में मेरा कंप्लीट हुआ है। जैसे ये दो रुपये का है, ऐसे दस रुपये के भी मैं बताता हूँ आपको जो मुझे वहाँ से मिला है। ये देखिए, ये टेन रुपीज़ नोट है, ये भी नॉर्मल नोट है, बट ये पीछे से यूनिफेस है, पूरा ब्लैंक नोट है। ये ऐसे कई नोट्स है जो मेरे कलेक्शन में नहीं थे और इस बार ये दिल्ली एग्जीबिशन में मेरा ये पूरा कंप्लीट हुआ है। उसके बाद मैंने एक और चीज़ सबसे बेस्ट ली है कि ये देखिए, ये गवर्नर है श्री महेंद्र सिंह आलूवालिया जी, तो इनका खुद का सिग्नेचर नोट जो कि ये ग्रेडिंग किया हुआ नोट है, ये मेरे कलेक्शन में नहीं था और ये फाइनली इस बार मेरे कलेक्शन में आया है दिल्ली एग्जीबिशन से।
आकाश जी ये बताएँ अब आपका सपना क्या है, क्या गोल है आपका?
मेरा गोल ये है कि अब मुझे ना अपना खुद का इतना बड़ा एक कलेक्शन रूम बनाना है जो कि ऐसे वॉल की जगह है ना मेरे पूरे कॉइन्स और वही टंगा रहे और लोग आके देखें कि क्या चीज़ है क्या नहीं है और वो चीज़ ले। वो मेरा एक खुद का एक ड्रीम है कि मैं अपना खुद का एक शोरूम लगाऊँ जो वॉल की जगह है ना नोट्स और कॉइन्स लगे और वो लोग देखे, उन्हें जो पसंद आए वो ले। ऐसा नहीं है कि मैं उन्हें नहीं बोलूँगा, उनके पास जो नहीं है वो ले। ये मेरा खुद का एक गोल है, ड्रीम है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमको समय देने के लिए।
Thank you so much sir, और आप सभी को थैंक यू सो मच भैया।
तो ये थे शहर के युवा कॉइन कलेक्टर आकाश माहेश्वरी, जिन्होंने शहर में एक अलग ही पहचान की वजह से ये शहर में जाने जा रहे हैं। तो BNC News के लिए कैमरा पर्सन मोहम्मद अनस के साथ में दानिश अज़ा खान, बुरहानपुर।